हेलो बेटा, hi everyone, how are you? Fine, yes, okay okay बेटा, okay, very good very good. चलो लास्ट में हम लोगों ने देखा था एसोसिएशन के लिए, वॉन्ट हॉफ फैक्टर के एसोसिएशन के लिए हम लोगों ने देखा था। आज हम लोग देखने वाले हैं क्या, डिसोसिएशन के लिए। चलो एसोसिएशन में क्या होता था बेटा, दो मॉलिक्यूल्स जुड़ के एक बनता था, ठीक है। अब आज क्या करने वाले हैं, उससे पूरा ऑपोजिट, एक में से क्या मिलेगा हम लोगों को, देखो दो जुड़ के एक बन रहा था, अब एक में से क्या मिलेगा हम लोगों को, दो मिलेंगे, बस इतना ही चेंजेस है। चलो सिर्फ फॉर्मूला हम लोग याद कर रहे हैं, कल हम लोगों ने लास्ट में देखा था एसोसिएशन के लिए आई इज इक्वल टू क्या होगा, I is equal to one minus alpha plus alpha upon N. तो उसके हिसाब से हम लोग देखो टेक्स्ट बुक में अल्फा की वैल्यूएशन भी कभी दी हुई होती है, तो अल्फा की वैल्यूएशन क्या मिलेगी, सिर्फ हम लोग याद कर रहे हैं जो कल देखा था वही फॉर्मूला है, I is equal to one minus alpha plus alpha upon N. चलो हम लोगों को किसकी फॉर्मूला चाहिए यहाँ पे, अल्फा की, तो alpha plus alpha by N is equal to क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, देखो इतना हम लोग निकाल लेते हैं तो क्या रहेगा, वन और आई रहेगा, तो यहाँ पे ऐसा लिख सकते हैं यस और no, alpha plus alpha by N is equal to क्या होगा, one minus alpha. Hello guys, समझ में आ रहा है बेटा, क्या लिखेंगे हम लोग, alpha plus alpha by N is equal to क्या होगा, वन माइनस अल्फा। चलो यहाँ से क्या करोगे आप लोग, कॉमन निकाल लो भाई अल्फा, तो अल्फा इज इक्वल टू क्या मिलेगा बेटा, alpha is equal to one plus one upon N is equal to one minus alpha. चलो अब कैलकुलेशन करते हैं तो अल्फा की फॉर्मूला हम लोग लिख सकते हैं डायरेक्ट। देखो one plus one upon N है ना, तो यहाँ पे एन के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, one plus N upon N आ जाएगा। तो यहाँ पे देखो एक स्टेप ऐसा ऐड कर देता हूँ तो इजीली मतलब समझ में तो आ ही गया होगा, फिर से भी समझा रहा हूँ, ठीक है, आई विल ट्राई इट कि समझ में आ जाए ये फॉर्मूला कैसे आती है, ये वही बता रहा हूँ मैं। अल्फा एन को इसके साथ मल्टीप्लाई कर लो तो क्या मिलेगा भाई, one plus N upon N is equal to क्या हो जाएगा, वन माइनस आई। अब हम लोगों को सिर्फ अल्फा चाहिए, तो अल्फा के लिए क्या होगा, ये एन यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा, यस और नो, यस और नो, एन यहाँ पे होगा कि नहीं मल्टीप्लाई, तो क्या मिलेगा बेटा, समझ में आ रहा है सबको, अल्फा इज इक्वल टू क्या होगा, N into one minus I upon क्या होगा बेटा, वन प्लस एन, तो फिर ये नीचे आ जाएगा, तो हम लोगों को अल्फा की वैल्यूएशन मिल जाएगी। बट ये दिमाग में रखना है ये फॉर्मूला किसके लिए है, अल्फा यहाँ पे डिग्री ऑफ डिसोसिएशन है, वो हम लोगों ने सॉरी फाइंड किया, degree of dissociation association find किया, या अल्फा फाइंड कर लिया।
तो यहाँ पे अल्फा है वो डिग्री ऑफ एसोसिएशन के लिए, हाँ दोनों की फॉर्मूला अलग अलग होती है। एसोसिएशन के लिए हम लोगों ने अल्फा फाइंड किया, फॉर्मूला क्या मिली, alpha is equal to N one minus I upon one plus N. Understand everyone? चलो नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट देखो बेटा, उसके बाद देखते हैं डिसोसिएशन ऑफ सॉल्यूट मॉलिक्यूल्स। इसमें क्या होगा, डिसोसिएशन होगा, उससे पूरा ऑपोजिट होगा। किससे, एसोसिएशन से। एसोसिएशन में क्या होता था, जॉइंट अटैच हो जाते, दो ऐड करते हैं मॉलिक्यूल्स तो वन मिलता था। यहाँ पे क्या होगा, वन मॉलिक्यूल्स ऐड किया सपोज, तो वन में से कितने हो जाएंगे भाई, सॉल्यूशन में कितने मिल जाएंगे, दो मॉलिक्यूल्स मिल जाएंगे। टुन टुन दो हो गए, वन में से क्या हो गए, एक में से दो हो गए, टुन टुन दो हो गए। देखो तो इसको क्या कहेंगे हम लोग, डिसोसिएशन। सपोज देखो यहाँ पे देखो ए एन है तो उसमें से क्या मिल रहा है, एन है। स्टार्टिंग में तो क्या होगा, वन ही होगा ना, यानी टी इज इक्वल टू, जैसे हम लोग इक्विलिब्रियम में लेते थे ना वैसा, T is equal to zero time में से वन में से कितने, वन ही होगा, यहाँ पे ये जीरो होगा। But T is equal to T time पे क्या होगा, देखो यहाँ पे अल्फा मिल रहा है बट कितने मिल रहे हैं वो मालूम नहीं, इसलिए क्या होगा एन अल्फा। बट इसमें से अल्फा मिल रहा है ना वन में से, तो क्या होगा वन माइनस अल्फा। ओके, ये थियोरेटिकल था, ये ऑब्जर्वेशन किया हुआ था, तो टोटल लगा देंगे तो हम लोगों को क्या मिल जाएगा, यहाँ पे आई मिल जाएगा, यस और no. So N F is equal to क्या हुआ, one minus alpha. N F की वैल्यूएशन तो यही है ना, टी टाइम पे क्या होगा, N F is equal to one minus alpha plus N alpha. So I is equal to क्या होगा, N F upon N I. N F की वैल्यूएशन तो है ही, N I is equal to क्या होगा, एन आई तो क्या है, वन है बेटा दिया हुआ। सो I is equal to क्या होगा, I is equal to one minus alpha plus N alpha. Okay, तो ऐसे आई की फॉर्मूला मिल जाएगी। बट ये जो आई की फॉर्मूला है वो किसके लिए, van't Hoff factor for dissociation. Association के लिए क्या होता था, एसोसिएशन के लिए था one minus alpha plus alpha by N. But dissociation के लिए आई की वैल्यूएशन क्या होता है, देखो थोड़ा सा ही चेंजेस होता है, I is equal to one minus alpha plus N alpha. चलो उसके हिसाब से हम लोग अल्फा की वैल्यूएशन फाइंड कर सकते हैं, यस और नो गाइज, एवरीवन अंडरस्टैंड। चलो अल्फा फाइंड करते हैं। हाँ देखो तो I is equal to क्या है formula, one plus alpha N minus one. ये इस, ये कैसे आया, चलो कोई बताएगा ये कैसे आया। यहाँ पे क्या किया, alpha plus N plus Alpha plus n into alpha है ना, तो अल्फा कॉमन निकाल दिया, तो आई इज इक्वल टू क्या होगा, क्या होगा बेटा, one plus alpha n minus one. चलो alpha n minus one is equal to क्या लिख सकते हैं, आई माइनस वन लिख सकते हैं कि नहीं, ये वन यहाँ पे चला है तो माइनस हो गया आई माइनस वन। चलो तो अल्फा इज इक्वल टू क्या होगा, I minus one upon n minus one. So alpha is equal to ऐसा भी लिख सकते हैं one minus I upon one minus n. तो ये जो फॉर्मूला है अल्फा की वो किसके लिए है, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन के लिए। देखो दोनों की फॉर्मूला, एसोसिएशन की फॉर्मूला क्या है, alpha is equal to n into one minus I upon one plus n. But dissociation के लिए फॉर्मूला क्या है, alpha is equal to I minus one upon n minus one. देखो, देखो दोनों फॉर्मूला आपके सामने है, ये दिमाग में रखना है। एमसीक्यू, जे नीट और सम के प्रॉब्लम जो है, एक्सरसाइज जो है, उसके लिए बहुत काम आएगी, क्योंकि इसमें से एग्जाम में क्वेश्चन होता है, तो ये दिमाग में रखना है। ओके, तो यहाँ पे हम लोगों ने दोनों देख लिए, डिसोसिएशन और एसोसिएशन दोनों की फॉर्मूला भी चेक की हुई है। ओके, यहाँ पे चैप्टर का लास्ट टॉपिक है, then over this chapter. Okay, फिर सम बाकी रहेंगे। और मैंने सोचा हुआ है कि बेटा सम की जो प्रैक्टिस है, हम लोग जब स्टार्ट होंगे तब सम करवाएँगे, तो उसमें ज़्यादा बेनिफिट होगा आप लोगों को, मुझे ऐसा लग रहा है। सामने प्रैक्टिस करोगे तो ही अच्छा रहेगा, बाकी कोई इश्यू नहीं है। और इतने ज़्यादा सम हमारे केमिस्ट्री में फिजिक्स जैसे नहीं आते, आपको और हमें दोनों को मालूम है। इसलिए मैंने सोचा हुआ है कि सेकंड चैप्टर के जो सम्स है वो मैं अभी करवाने वाला नहीं हूँ, वो हम लोग जब स्टार्ट होगा, ये लॉकडाउन खुल जाएगा, जब रेगुलर स्टार्ट हो जाएगी तब हम लोग सम्स करवाएँगे, ऐसा मैंने सोचा हुआ है। तो ये लास्ट टॉपिक है, फिर कल से हम लोग नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, ऐसा देखते हैं फिर क्या करते हैं। अगर मैं देखता हूँ अगर पॉसिबल होगा तो सम्स भी करवा ही दूँगा साथ में बेटा, अगर नहीं पॉसिबल है तो देखते हैं क्या करना है। अगर सम की प्रैक्टिस हो सकती है तो मैं करवाने की ट्राई करूँगा, अगर नहीं होगा तो हम लोग फिर न्यू चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। तो ये लास्ट टॉपिक है इस चैप्टर का, दिमाग में रखना। चलो नेक्स्ट देखते हैं colligative properties with molecular mass के साथ उसकी प्रॉपर्टीज, वो क्या रिलेशन कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज का होता है। बट उसके पहले यहाँ पे जब एसोसिएशन होता है तब क्या होता है, I is always less than one and dissociation में I is always greater than one. देखो एसोसिएशन और डिसोसिएशन दोनों के एग्जाम्पल हम लोगों ने कल देखा हुआ था। यहाँ पे देखो एसोसिएशन होता है तब आई की वैल्यूएशन क्या मिल जाती है, point five. Okay, so point five यहाँ पे मिलता है, बट कब यहाँ पे पॉइंट फाइव मिलता है, यहाँ पे।
आई की वैल्यूएशन आप लोग कैलकुलेशन करोगे तो पॉइंट फाइव आएगी, बट एसोसिएशन में डिसोसिएशन के लिए भी एग्जांपल है। देखो ये टू में गिव्स टू टू है तो वन में से जीरो मिल रहा है, तो यहाँ पे वन माइनस वन, वन एक ही मिल रहा है ना, बट वो मॉलिक्यूल्स टू है यानी एन है, बट वो तो है तो अल्फा ही ना, तो इसलिए टोटल काउंट करोगे तो आप लोगों को वन में से कितने मिलेंगे बेटा, दो मिलेंगे फॉर्मूला के हिसाब से। ओके, तो देखो आई की वैल्यूएशन रखोगे ना इस फॉर्मूला में तो आई ग्रेटर देन वन हो जाएगा, यानी वन से ज़्यादा होता है। मतलब जब एसोसिएशन होता है तब आई की valuation less than one, dissociation में आई की वैल्यूएशन ग्रेटर देन वन होती है। चलो नेक्स्ट देखते हैं colligative properties directly proportional to N, हमें मालूम है। ओके, तो एन के हिसाब से, मोल्स के हिसाब से मोल इज इक्वल टू क्या है, weight upon molecular mass. So colligative properties proportional to given mass upon molar mass, yes और नो। गिवन मास दिया हुआ है तो इसके हिसाब से colligative properties proportional to one upon molar mass लिख सकते हैं कि नहीं, यस और नो। मोलार मास लिख सकते हैं। सो कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज फाइनल और इनिशियल के हिसाब से हम लोग आई फाइंड करें तो आई की फॉर्मूला क्या मिलेगी, colligative properties final upon colligative properties initial is equal to क्या होगा, M I upon N F is equal to क्या लिख सकते हैं, आई, यस और नो, यस और नो। आगे हम लोगों ने ये फॉर्मूला देखी हुई है, I is equal to final colligative properties upon initial colligative properties, तो इसके हिसाब से ये फाइंड कर सकते हैं, I is equal to molar mass calculated upon molar mass observed, तो उसके हिसाब से ऐसे होता है, तो आई हम लोग फाइंड कर सकते हैं। चलो एक टेबल दिया हुआ है, उसके हिसाब से इजीली समझ में आ जाएगा। डिसोसिएशन, एसोसिएशन, आई की वैल्यूएशन, क्वांटिटी ऑफ सॉल्यूट में क्या चेंजेस होता है, कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज क्या होती है और सॉल्यूट के मोलार मास में क्या चेंजेस होता है। देखो फर्स्ट देखते हैं हम लोग, यहाँ पे फर्स्ट देख रहे हैं बेटा डिसोसिएशन के लिए, उसके बाद एसोसिएशन के लिए देखेंगे। डिसोसिएशन में क्या होता है, I always greater than one, yes और नो, यस और नो। आई की वैल्यूएशन ज़्यादा होती है तब सॉल्यूट की क्वांटिटी भी क्या हो जाती है, हाई हो जाती है, ऊपर यानी हाई होती है। ओके, हाई हाई होती है, कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज भी हाई हो जाती है, बट मोलिक्यूलर मास क्या हो जाता है, यानी एंटी प्रोपोर्शनल होता है वो दोनों आई के साथ, तो ये क्या हो जाता है, लो यानी डिक्रीज हो जाता है। एसोसिएशन में क्या होता है, I is less than one, तो क्वांटिटी ऑफ सॉल्यूट डिक्रीज हो जाती है, कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज डिक्रीज होती है, बट मोलिक्यूलर मास क्या होता है यहाँ पे इंक्रीज हो जाता है। चलो उसके हिसाब से मैंने यहाँ पे ये जो टेबल है ना एमसीक्यू के लिए याद रखना है, सबको साथ में मिला के किया हुआ है बेटा, तो एमसीक्यू के लिए आप लोगों को याद रखना है। ओके, नेक्स्ट उसके बाद लास्ट में देखो अगर क्वेश्चन ऐसा दिया हुआ है तो हम लोग आंसर कैसे करेंगे, आई किसके ऊपर डिपेंड्स होता है। On the following point ten molar aqueous solution which one all one will exhibit the largest freezing point depression. चलो यहाँ पे के सी एल, फिर C six H twelve O six, फिर K two S O four, L two S O four thrice, N A C L दिया हुआ है। ओके, तो उसके लिए सॉल्यूशन में याद रखना है। देखो यहाँ पे जब सॉल्यूशन होता है, the solution which will show the largest freezing point depression, हमें तो वही फाइंड करना है ना, किसका लार्जेस्ट फ्रीजिंग पॉइंट आता है, will be the one which has the highest value of van't Hoff factor, यानी वॉन्ट हॉफ फैक्टर की वैल्यूएशन जिसकी हाईएस्ट होगी उसका क्या होगा, लार्जेस्ट फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन होगा। The value of I depends upon the number of ions given by one molecules, यानी वन मोलेक्यूल्स आई किसके ऊपर डिपेंड होता है, नंबर ऑफ आयंस के ऊपर डिपेंड होता है। ओके, चलो तो उसके हिसाब से देखो के सी एल कितने आयंस मिल रहे हैं, K plus C L minus two, C six H twelve O six, तो उसमें से तो एक ही आयन मिलेगा भाई, एक ही होगा ना बेटा, तो ग्लूकोज है उसके तो आयंस मिलते ही नहीं। फिर K two S O four, two K plus plus S O four minus two, तो आई की वैल्यूएशन क्या होगी बेटा यहाँ पे, आई कितना मिलेगा, थ्री। नेक्स्ट उसके बाद L two S O four thrice, तो उसमें देखो two L plus three plus three S O four minus two, तो थ्री प्लस टू यानी कितने मिल रहे हैं, फाइव। फिर N A C L, N A C L में क्या होगा, N A plus plus C L minus, तो आई की वैल्यूएशन क्या मिलेगी, टू। तो सबसे ज़्यादा क्या है, हमें क्या बताया सॉल्यूशन में, I depends upon the number of ions given by one molecule, one molecules के नंबर ऑफ आयंस जिसके ज़्यादा होगा उसका ही लार्जेस्ट क्या हो जाएगा, फ्रीजिंग पॉइंट। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा आप लोगों को दिख रहा है कि इसमें से मिलेगा बेटा ए बी सी डी में से किसमें से, आंसर बताओ जल्दी से, किसमें से मिलेगा, यस यस राइट, क्या होगा आंसर, जिसमें ज़्यादा आयंस होंगे वही क्या होगा, उसका ही फ्रीजिंग पॉइंट लार्जेस्ट होगा। तो लार्जेस्ट किसका हो जाएगा, ऑप्शन क्या आएगा, आंसर क्या आएगा बेटा, डी। तो डी का ज़्यादा हो जाएगा because of उसमें कितने आयन मिल रहे हैं, आई टू प्लस थ्री यानी फाइव आयंस मिल रहे हैं, इसलिए डिप्रेशन ज़्यादा लार्जेस्ट फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन किसका हो जाएगा, तो D L two S O four aluminium thrice, aluminium sulphate जो है L two S O four thrice उसका ज़्यादा हो जाएगा। मन-, मतलब, मतलब के प्रॉब्लम में सॉल्यूशन क्या आएगा, डी। तो ऐसे बेटा हम लोग फाइंड कर सकते हैं। तो आपको ये सब दिमाग में रखना है, अच्छी तरह से करना है। और ये चैप्टर टाइम मिले तो रिवाइ रिवीजन भी करते रहना और सम्स की भी अपने हिसाब से ट्राई करना। मैं भी अपने हिसाब से ट्राई करूँगा कि सबके साथ ही पूरा चैप्टर क्लियर हो जाए बेटा।
तो प्रॉब्लम हम मैं ट्राई करूँगा कि हो जाए तो मैं सब कुछ करवाने की भी ट्राई करूँगा, बट आप भी साथ में करते रहना। देखते हैं कल से क्या करेंगे, नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे या तो फिर यही सम आगे बढ़ाएंगे, क्योंकि सम में टाइम ज़्यादा लगेगा। इसके हिसाब से मैंने सोचा है कि आप लोग मेरे सामने बैठे तब करवाऊँगा तो आप लोग अच्छी तरह से कर सकोगे। बट देखते हैं अब क्या करना है, जैसे भी मतलब बातचीत करेंगे हम लोग आगे फिर बताऊंगा। ओके चलो बेटा, तो ये जो चैप्टर है अच्छी तरह से करना। यहाँ पे ये लास्ट पार्ट था आज के दिन पे ये चैप्टर का। अब हमारे सिर्फ सम प्रॉब्लम्स बाकी है तो वो भी हम लोग देख लेंगे और ये चैप्टर यहाँ पे ओवरऑल ख़त्म हो गया है।